हेलो डियर स्टुनेंट्स योर मोस्ट लेलकम इसके लिए अनलाइन एडुकेशनल प्रोग्राम सो तोड़ें विल लान अबाउट एलेक्टिक फिल्ड लाइन्स दिस अगर टॉपिक फिल्ड लाइन्स क्या है एलेक्टिक फिल्ड हमने पड़ा कि जब भी कोई पॉजिटिव रखा होता है तो इस एक फिल्ड करता है वह एक फिल्ड करते हैं जिसे हम क्या बिलते हैं य। अब फिल्ड तो श्र्ड़ पाइलेक्टिक फिल्ड देखता थो है बड़त हमें किसे theory और जुए अधर चार्ज पार्टिकल कोई भी दूसरा टेस्ट चार्ज पार्टिकल है यह positive हो negative हो अगर वो positive है तो एक force तो बस यही अब हमें देखना है कि जब कोई चार्ज पार्टिकल नेगेटिव हो या ओजिट वो किसी एलेक्टिक फिल में रखा है तो हम उसका पाथ ट्रेस करते हैं कि सपोस्थ यह बहुत बड़ा पॉजिटिव चार्ज है और यह कोई ट्रेस चार्ज जब इस पर फोर्च लगेगा तो यह छोटा वाला चार्ज पार्टिकल क्या करेगा इस एलेक्टिक फिल में मॉव करेगा और आगे चलेगा अब आगे जिस तरीके से चलेगा किस तरीके से भी जाए तो इसका जो पाथ होगा उस पाथ को ही हम क्या भूण देते हैं इलेक्टिक फिल्ड लाइस ठीक है और इस पाथ पर कोई टेंजेंट अगर हम ड्रौ करें तो वो फिर किसको बताता है इलेक्टिक फोर्स की डिरेक्शन बतात अगर इलेक्टिट फिलड के अंदर कोई पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल रखे हैं तो वह आगे की तरफ जाएगा से दूर जाएगा से इन्फिनिटी डिस्टैंस तक जाएगा अगर को छाटिकल वहां से अपने आप आए यहां मौने लिखा है कि में यह समूथ इसमूथ कर अंदर एक अधर at any point or which gives the direction of electric field at that point तो यहां हमने जो टेंट की इंचा वो electric field की direction या electric force की direction को इंडिकेट करते हैं तो समझ आएके की electric field lines आर दे स्मूद कर इन एलेक्रिक फिल्ड ठीक इस्मूद कर इन एलेक्रिक फिल्ड तो जो पॉजिटिव पार्टिकल नेगिटिव पार्टिकल उसका पाथ होता है फिर्म उसे ट्रेस करने की बाद देखते हैं तो कर्व जो हमें मिलते हैं वो कर्व ही कहलाते हैं क्या इलेक्रिक फिल्ड लाइंस ठीक है तो यह समझभा़ में तो अब इलेक्रिक फिल्ड लाइंस da जितनी ज़्यादा होगे उतना ज़्यादा electric field होगा अगर electric field lines कहीं कम है तो वहाँ electric field weak होगा ठीक है वे अब उनकी electric field lines की कुछ properties हैं जो exam में कभी कबार पूछने के लिए आते हैं First property कि the electric field lines comes out from positive charge and goes in negative charge particle इस point दों समझते हैं कि यह भई हमारे पास कोई positive charge particle है तो उससे जो electric field lines आएंगी वो इस तरीके की होगा outwards ठीक है अगर कोई negative charge particle है भी तो electric field lines किसी तरह से होगी but direction opposite हो inverse होगी ठीक है तो नेगिटिव चार्ज पार्टिकल से electric field lines यह आती हैं और पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल से electric field lines इस टार्टिक लेंगे क्लियर दूसरा the tangent drawn at any point represents the direction of electric field तो जितने की curve आपके आए electric field lines यह आपको मिलेंगे तो उन पर जैसे भी बता रहे था कि यह आपको पार्टिकल यह मूब कर रहे है अब इसके उपर हुने टेंजेंट ड्रो किया तो यह किसको बता रहे है electric field की direction को बता रहे है the tangent drawn at any point represents the direction of electric field is that clear now third point these are open curve अगर जब individual charges की बात होगी तब यह open curves होगे closed curve नहीं होगे बट एक condition में यह closed curve बन सकते हैं का जब electric dipole की condition हो electric dipole में में पता है कि एक particle positive होता है और एक particle negative होता है ठीक है इस तरीके सम देखें इससे आने वाली electric field lines यह होगी होगी यह नहीं है आउटवर्स होगी और इसससे आने वाली electric field lines कैसी होगी इन्वर्स होगी यह होगी तो जब एक dipole है तब हम इनको मिला सकते हैं तब यह कैसे curve बन जाएंगे वई closed curve बन सकते हैं कब जब electric dipole हो तो यह question लास्ट यह बोर्ड में आया है कि electric field lines draw करें एक दूसरे को intersect नहीं कर सकती हैं यह दो बने particles बनाएं और दोनों ही कैसे हैं positive तो यह कितनी क्लोजर क्यों ना आ जाएं बट कभी भी एक दूसरे को इंटर्स यह neutral point है देपर यह यहां सबसकते हो कि अगर two same magnitude के charge particle है उनके nature same है तब एक दूसरे को क्या करेंगे repair करेंगे और एक ऐसा point जहां electric field कितना हो zero उस point पो बोलते हैं क्या neutral point तो यहां हम देख रहे हैं कि close आ रहे हैं फिर दूर हो रहे है तो two electric field lines कभी भी एक दूसरे को cut नहीं कर सकती है यहां हम देखे हैं बहुत पास पास आ जाएंगे but cut नहीं करेंगे इसका reason यह है suppose that two electric field lines ने एक पूसरे को cut कर दिया अब यह point intersection point अब इस पर हमें electric field की direction बता रहे हैं electric force की cable और cable एक ही direction होती है two directions नहीं होती है इसलिए two electric field lines never intersect each other अगर करिवार यह mcqs में भी आ सकता है या very short में भी आ सकता है कि क्यों नहीं गाट की तम लिख देंगे कि at intersection point the direction of electric field in two different direction which is not possible so electric field lines never intersect each other okay next point electric field lines are normal to the surface of conductor कि हमें कोई conductor देया है तब electric field lines किस तरीके से निकलेंगी तो वो हमेशा निकलती है कैसे normal कैसे निकलती है normal आएंगी भी तो भी surface के कैसे होगी नॉर्मल ही आएंगी तो यह एक बहुत important topic था जो बच्चें उससे पूछ भी रही तो क्योंकि electric dipole नहीं पढ़ाया था तो वो डम यहां आ देया ठीक है इसलिए इसको हमने last में पढ़ाया है तो electric field lines के topic पूरा clear होते हैं तो आज एक topic और पढ़ेंगी कि हमने अब हम electric field पढ़ेंगे उसकी derivation है पूरी कि due to the charged ring की रिंग की वजा से electric field किसी point पर है और point भी कैसे लेना उसके axis से center से उसका axis जाएगा तो उसके axis पर कोई point होगा और वहां हमें electric field derivate करना है due to the ring यह derivation भी exam में कभी कभार आ जाती है और नहीं भी आए तो नम्रीकल तो बहुत आती है ठीक है तो देखिए वही तो electric field due to charged ring तो इसके axis पर हमें पालना है किस पर? axis पर तो charged ring है उस पर एक Q charge है जो की पूरी तरीके से उस पर फैला है ठीक एक ring बनाए ठीक और इस पर पॉजिटिव की चार्ड इनिफॉर्म ली फैला हुगा है ठीक यह इसका center है वो और center से circumference तक का distance radius कहलाता है वो radius से इसकी यह है और center से इसके axis पर एक्स डिस्टेंस पर कितने पर? एक्स पर पी कोई point ही जहां हमें electric field find करना है भी तो यह आप समझ सकते हैं जैसे मेरे हाथ में एक है रही है अगर इसे हम charge करते हैं और फिर इससे center पर electric field से एक axis यह निकालें इसके center से यहां और यह charge तब इस पॉइंट पर electric field हमें बताने है ठीक है तो वो कितना हो है ना तो इसकी derivation अब हम लोग करेंगे पॉइंट से हमें पता है कि पॉइंट चार्ट से कितना होता है कि बारपोन 4 पाई epsilon not की पॉण आर इसके पिर डाइबूल से भी हम पता है तो अब हम क्या करेंगे कि इस पूरे कि रिन को कुछ पार्ट में डिवाइड कर देंगे और की चार्ट तो इसके बहुत छोटा से component है तो इस पर चार्ट ही कितना है पूरे पर क्यू है तो छोटे से पार्ट पर डिल्टा क्यू चार्ट फैला हो रही है ठीक है अब उससे इस पॉर्ट का जो डिस्टेंस है वो कितना मालने जाएगा भी आर माल लेंगे कितना माल लेंगे आर से इधर से भी आर माल सकते है ठीक अब देखिए यह X हो गया यह R हो गया और यह A हो गया ठीक है तो अब आप पी पॉइंट पर इस डेल्टा क्यू जो कंपोनेंट है छोटा सा इससे इलेक्ट्रिक फील्ड बताएंगे बही है ना तो कितना आएगा तो उस इलेक्ट्रिक फील्ड को हम बोलेंगे डेल्टा E क्योंकि डेल्टा क्यू की वज़ा से तो बन अपोन फूर पाई एपसालेंट मोंट एयर है कोई डेल्ट्रिक कॉंस्टेंट नहीं मानगा है क्यू अपोन आर इसकर है या डेल्ट क्यों लिए क्योंकि वो डेल्टा की उचार्ज है इसका है किलिए यहां तक वार समझ भागिए कि डेल्टा कीव अपोन आर इसके है यह एक एक टार्ज फील होगा तो इसकी डारेक्शन क्या होगी में अब इसके डारेक्शन भी देखेंगे, डारेक्शन यह हो, डेल्टा ई की, ठीक, अब सबसे ज़्यादे इंपोरटेंट है इसके डारेक्शन का पता लगा, इस वाले पार्ट से जब देखेंगे तो इस डारेक्शन यह हो, डेल्टी बट हमें कहां करना था, इसके एक्सिस प पर देखना है कि एक्सिस पर किता है तब हम इसके components करेंगे, two components, यह angle को मान लेगे कितना है, theta है, यह भी theta होगा, तो vertical opposite angle अगर आप देखे जाएं, तो theta बान सकते हैं इस angle को, यह वाला angle कितना हो सकता है, वही, theta बाना जा सकते हैं, इस angle को मान लेगे कितना, theta, तो एक part इसका d e cos theta होगा और दूसरा d e sin theta, तो d e cos theta, जिसके साथ angle होता है, वो d e cos theta और यह पर्पेंटिकुलर वाला component, d e sin theta, सेम इसका भी हमें ऐसी देखें, तो यह theta देखें, इसके भी two components, एक daily sin theta और दूसरा daily cos theta, तो इन two components की बात हो रही है, तो axis पर कौन-कौन से component एड़ हो रहे है, electric field निकालना है, कितना, total electric field at point p, और वो भी किस पर, एक्सिस पर, जब एक्सिस की बात होगी, तो e equal to क्या आजाएगा, sigma, daily, e cos theta, अब आप लोग समझे होंगे, सिग्मा क्यों लिए है, sigma means sum, सभी का, यह component, यह component, कितने भी आप components बनाएं, उन सब का sum यह होगा, एक्सिस पर, यह वाले तो cancel out हो जाएगा, put the value of daily, 1 upon 4 pi epsilon not, sigma, daily q upon r square and this cos theta, अब यहाँ आप देखिए, sigma, delta q, कितना लेगी, q, क्योंकि total charge कितना फैला था, उस पर, q, तो e हमारा हो गया, तो 1 upon 4 pi epsilon not, q upon r square, और cos theta की value, आप इस triangle से निकाल सकते हैं, cos theta equal to क्या होते हैं, हाँ, base upon hypotenuse, तो इसमें, निकालना है, तो base कितना है भी, x, और hypotenuse कितना है, r, hypotenuse कितना है, r, ठीक, तो जब हम इन दोनों को रखेंगे, x upon r, ठीक, x upon r, यहाँ value put कर तो cos theta की, x upon r, दोबारा देखें, एक बार और, कि यह कैसे आया, कि यह एक ring है, charge ring, जिस पर q charge uniformly फैला हो रहा है, distribute है, तो उसके axis, उसके center को point है, उसके radius a है, और center से जाने वाली जो line है सीथी, वो बने उसकी axis, अब axis पर we have to find electric field, कितना हो, तो यह distances का x, यह distances का r, तो सबसे पहले यह देखा कि इसकी जो direction है, वो यह होगी, daily, same इसका भी, यह होगा daily, तो जब यहाँ यह है, यहाँ यह, अब हमें का निकालना है भी, center, direction center पर जो axis पर नहीं है, जब axis पर करना है, तो इसके two components लिए, एक horizontal component, दूसरा vertical components, ठीक है वहीं, तो horizontal component और vertical components क्या होगे, तो horizontal और vertical component एक cos होता है, दूसरा sign, तो यह angle, दोनो opposite angle है, जब two lines इस तरीके से होगा, तो यह theta है, तो यह भी theta रोपा, ठीक है, यह angle, same है, same है है, तो जिसके साथ theta होता है, वो component हमारे कहीं बनते है, cos theta, और ज़स उसके perpendicular वाला sign theta, तो इसके daily cos theta, daily sign theta, same इसका भी, और इसका daily cos theta, यह daily sign theta, तो daily sign theta will cancel out, because both are opposite and both are same, but daily cos theta will be added, because direction of both same, तो बट, अभी हमने किवेट two components ले है, बट इस पूरे coil में, या पूरे जाकर ring है, उसमें बहुत सारे components होगी, तो सब की वज़ा से हमने क्या यूज करा भी, sigma यूज करा, sigma means sum of all components, put the value of daily and cos theta की value बाद है, तो इतना आपका यह complete हो गया, ठीक, अब इसके बाद देखते हैं, कि इसकी value put कर दो, R की value क्या होगी यहीं निखाल लो, कि R की value क्या होगी भई, hyperdenious है, तो क्या हो सकता है, A square plus X square, whole power 1 by 2, root आएगा या 1 by 2 यहींगा, तो यहां है, इसकी value put कर दो, तो इक वर्टू बन अपॉन पॉर पाई, एपसाले नोट, Q, X, अपॉन, यह कितना होगी आप, Q, और R की value हम आपॉन अल्रेटी निकाल चुके हैं, बन अपॉन पॉर पाई, एपसाले नोट, Q, X, अपॉन, आप डावर यह, तो A स्केर्ड प्लस, X स्केर्ड, Q, और होल पावर, बन अपॉन, 2, यह बन अपॉन पॉन अपॉन पॉन पॉन पावर भी, तो कितना होगी, इक वर्टू बन अपॉन, फॉर पाई, एपसाले नोट, Q, X, अपॉन, A स्केर्ड प्लस, X स्केर्ड पे बोल पावर, 3 अपॉन, यह आपका एलेक्ट्रिक फिल्ड, आ जाएगा, और डारेक्शन क्या होगी, वही, ट्वार्ज, O, P, इसकी तो डारेक्शन होगी, वहो, O से, P की होगी, तो इस इज़ डेलिवेशन, नॉर्मली, कि E क्वर टू बन अपॉन, 4 पाई अपसाले नोट, Q, X अपॉन, A स्केर, प्लस, X स्केर, होल पावर, 3 वाई, इतना एलेक्ट्रिक फिल्ड यहाँ, क्रियेट, होगा करी, चीक है, अब इसमें भी कुछ कंडिशन्स हैं, कंडिशन्स क्या हैं भी, इसे रख करने हैं, चलो, कंडिशन यह है, कि यह फॉर्मूला था, हमने डेलिवेट कर लिया, तो फिर्स्ट डेलिवेशन यह है, कि यह अग्या, कि सेंटर पर निगाले, इसेंटर पर कितना इलेक्टिक फिल्ड होगा, तो ओपर हमें निगालना है, उसके लिए एक्स कितना रखना पड़ेगा भी, जीरो के इकड़, जब इस फॉर्मूले में एक्स जीरो हो जाएगा, तब इलेक्टिक फिल्ड कितना आएगा, जीरो, कि रिंग के सेंटर पर इलेक्टिक फिल्ड कितना आता है, जीरो आता है, क्योंकि आए एक्स के वेली जीरो पुट करेंगे, तो यह सब कुछ जीरो हो जाएगा, दूसरा पॉइंट यह है, कि अगर बहुत आगे तक निकाला जाएगे हैं, कि बहुत आगे, एक्स स्क्वेर के, तब एलेक्टिक फिल्ड कितना होँगा, तो बन अपॉन फॉर पाई, एपसालन नौट, क्यूँ एक्स, अपॉन एक्स कूदी पावर में कितना आजाएगा, क्यूँ, और एक एक से एक एक्स, कैंसल हो जाएगा, बन अपॉन फॉर पाई, एपसालन नौट, क्यू अपॉन एक्स स्क्वेर, यह बिल्कुल वही फॉर्मूला आ रहा है, जब हमने पॉइंट चार्ज से नकाला था, डिव टू दा पॉइंट चार्ज, तब यह जब बहुत दूरी पर पूछेगा, कि लास्ट काफी ज़्यादा आ रही था, यानि उस एक्स की कंप्यार में यह बहुत छोटा हो, तब एलेक्टिक फील्ड कितना होगा, तो तब रेंग, बिल्कुल पॉइंट चार्ज की तरह बहेर करें, तब यह हैं, एक पॉइंट और आता है, कि मैक्जमम इलेक्टिक फील्ड कितना होगा, कि मैक्जमम इलेक्टिक फील्ड होई कितना करना है, तो मैक्जमम के लिए अगर आप देखेंगे, कि मैक्जमम डिस्टेंज, मैक्जमम डिस्टेंज, फॉर, इमैक्स, हानि electric field maximum का होगा कि x कि किस distance पर electric field क्या हो maximum हो maximum electric field का होगा तब उसके लिए x की value आएगी a upon root 2 कितना आएगा भी a upon root 2 तो यह बहुत important है यह आपनों याद रखें कि दोनों side कोई ring है e maximum के लिए x की value कितनी होनी चाहिए a upon root 2 meter दोनों तरफ इधर भी जा सकता है वो यह पर रूट 2 और दोनों side रखें सकता है तो यह बहुत important notable point है जितनी चीज़ मैं बताता हूं कि important है notable है तो please उसे अपनी notebook में कहीं पर भी important डालकर या start डालकर लिख लिया करें क्यों कि अब जो पेपर का बैटा है वो बिल्कुल बदल चुका है बहुत छोटी छोटी चीज़ें आती है आपने भले पूरी थिवरी पड़ी है तब भी आप पूरा पेपर solve नहीं कर पाएंगी क्यों कि बहुत छोटी चोटी टर्म्स ऐसे होती है जिन्हें पढ़ती टाइं नेगलेक्ट कर देती हैं और वही गजाम में आ जाती है तो मैं साथ ही साथ जब थिवरी कराता हूं कुछ important facts भी बताता हूं तो यह सब important facts है आप इन्हें जरूर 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 नोट करें और उन्हें देखिए के लिए तो अभी हमारे यह chapter अल्मूस्ट complete हो चुका है कि वल एक derivation रह रही है तो मैं नेस्ट वीडियो में आपको पर आऊंगा और कुछ numericals भी उसके बाद हमारे यह chapter complete होगा और फिर हमारा new chapter start होगा गौश की फ्रूर उससे पेले हम इस chapter के सारे numerical solve करने होंगे आई हूँ कि you will solve these numerical और learn physics with me, fully enjoy, thank you for watching me, bye bye